नमस्कार दोस्तों ई चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक यूनिक ट्रिक लेके आया हूँ और वो ट्रिक नहीं है, वो मैं आपको नॉलेज शेयर करना चाहता हूँ। और ये सभी के काम आने वाली चीज़ है कि यदि आपके पास में कीबोर्ड है, wireless keyboard हो या वायर वाला कीबोर्ड, और किसी भी लैपटॉप या कंप्यूटर में अटैच करने के बाद में यदि ये न्यूमेरिकल की काम नहीं करे तो आपको क्या करना है वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा। ये किस प्रकार से काम करेगा ये मैं आपको बता देता हूँ। कहीं आप ये नहीं है कि आप लगा लो परेशान हो जाओ कि ये काम नहीं कर रहा है। कुछ लैपटॉप में काम करेगा, कुछ में नहीं काम करेगा। जिसमें काम नहीं करेगा उसमें ये काम करने की जो ट्रिक है वो मैं आपको बताऊंगा किस प्रकार से आपको समाधान करना है। वो छोटी सी नॉर्मल चीज़ है, वो आपको नॉलेज होना जरूरी है। ये सभी के काम आने वाली चीज़ है कि जो कंप्यूटर और लैपटॉप रखते हैं वो external keyboard यूज करते ही करते हैं, और जब कीबोर्ड लगाते हैं तो ये जो न्यूमेरिकल की है ये काम नहीं करती है। तो आइए देखते हैं और मैं आपको लैपटॉप के स्क्रीन पे लेके चलता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो आइए अब स्क्रीन पे चलते हैं। तो ये है अब आपके सामने लैपटॉप की स्क्रीन है और लैपटॉप की स्क्रीन पे अब चलते हैं। तो सबसे पहले ट्राई करेंगे कि करना कि पहले ट्राई करके देखेंगे। तो ट्राई करके हम नोटपैड ओपन करेंगे। तो ये नोटपैड पे क्लिक कर दिया है। नोटपैड पे मैं काफ़ी सारे मैं लिख दूंगा ताकि आपके समझ में आ जाए। ये मैं कुछ ऐसे ही टाइप कर देता हूँ। ये मैंने तीन चार लाइन टाइप कर दी है। अब आप देख रहे हैं कीबोर्ड है तो कीबोर्ड और स्क्रीन आप देख रहे हैं कि आपको ये नज़र आ रही है, कीबोर्ड और स्क्रीन है, आपको नज़र आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं देखो यहाँ पे मैं टाइप कर रहा हूँ सात आठ चार, ये काम नहीं कर रही है। और जैसे मैं num lock ऑन करके मैं टाइप करूंगा तो ये देखिए एरो की के रूप में काम कर रही है, टाइप नहीं हो रहा है, एरो की काम कर रही है। तो इसके लिए आपको करने के लिए समाधान क्या करना है, आपको जाना है स्टार्ट मेनू के अंदर, आपको कंट्रोल मेनू में जाना है या यहाँ पे सर्च कर लेना कंट्रोल पैनल। कंट्रोल पैनल में आ जाइए और यहाँ पे इजी ऑफ एक्सेस में आ जाइए। इजी ऑफ एक्सेस सेंटर के अंदर आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा, वो ऑप्शन है, देखिए आप चलते रहिए, ये बैटरी लो हो गई है, make the mouse erase to use, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे इस ऑप्शन में आप नीचे आ जाइए। तो यहाँ पे ये जो टर्न ऑन माउस की है इसको ऑफ कर दीजिए और अप्लाई कर दीजिए। आपको इतना ही करना है। इतना करने के बाद में आप देखिए मैं यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ, अब आप देख सकते हैं ये टाइप हो रहा है। और जब ऑफ कर देंगे तो ये एरो की के रूप में काम कर रहा है, माउस के रूप में काम कर रहा है, ऑन करते ही काम कर रहा है। तो दोस्तों ये मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी, यदि अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के बीच में शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबाना ताकि इस टाइप के जो नया वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आप तक मिल जाए। और ये आपके दोस्तों के बीच में जरूर शेयर करना, ये ई मित्र वाले जितने भी कंप्यूटर पे वर्क करते हैं उनको जरूर शेयर करना। ये जो समस्या किसी के सामने आई है तो घर पे समाधान ईजिली रूप से कर ले।